Hello dear friends, मैं सुमन और स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Aapki saheli suman में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे pregnancy symptoms, गर्भ ठहर जाने के साइन एंड सिम्टम्स कौन से होते हैं। इस पर बहुत सारे डिटेल्ड वीडियो मेरे इस चैनल पर मौजूद है, लेकिन आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे गर्भ ठहर जाने के एक बहुत ही खास संकेत के बारे में जो गर्भ ठहरने पर हर महिला के अंदर आती जरूर है। आप नोटिस करें या ना करें, जब आप pregnancy कंसीव करने के लिए कोशिश कर रही होती है और पीरियड आने से पहले अपने अंदर गर्भ ठहरने के सिम्टम्स को ढूंढने की कोशिश कर रही होती है, तो अगर आपको किसी टाइप का कोई संकेत जाहिर नहीं होता तो आप बहुत ज़्यादा हताश हो जाते हैं, आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। लेकिन फिर भी दिमाग में रखें कि ये संकेत अगर आप प्रेग्नेंट हो चुके हैं तो आपके अंदर ज़रूर आएंगे। अगर आप नोटिस करेंगे और फील करेंगे तो आप जान सकेंगे कि वाकई आपके अंदर ये बदलाव आया है, आपने pregnancy कंसीव कर ली है। और ऐसी महिलाएं जो ये कहती है कि हमें तो pregnancy होती है, हर बार जब भी pregnancy होती है कभी भी हमको किसी टाइप का कोई संकेत pregnancy symptoms हमारे अंदर नहीं आती, ना ही हमें उल्टी बदली, ना ही हमें चक्कर आते हैं, ना ही हमें सरदर्द होता है, ना ही ब्रेस्ट पेन होता है, और बाकी के जो pregnancy symptoms है वो भी हमारे अंदर नहीं आते। लेकिन उन महिलाओं के अंदर भी ये सिम्टम जरूर आता है जो हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं। वीडियो अगर आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लग रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को बिना सब्सक्राइब के मत जाइएगा। तो गर्भ ठहर जाने की जो एक खास संकेत है ये है फ्रीक्वेंट यूरिनेशन, यानी कि बार बार पेशाब आना। यूरिन आपको बार बार आएगा, वॉशरूम जाने की हाजत आपको बार बार महसूस होगी। रात में भी आपको यूरिन के लिए उठना पड़ेगा और दिन में भी आपकी यूरिन करने की रूटीन आप देखेंगे कि वो बढ़ गई है। और कुछ महिलाएं ये देखकर परेशान हो जाती है कि पता नहीं उनके अंदर क्या हो रहा है। तो एक्चुअली ये जो बार बार यूरिन आ रहा है ये pregnancy रुकने का एक संकेत है। और इसके पीछे क्या साइंटिफिक रीजन है कि pregnancy ठहरने पर बार बार यूरिन क्यों आता है, तो तीन साइंटिफिक रीजन है इसके पीछे। सबसे पहली रीजन ये होती है कि जब आपको implantation होती है, गर्भ ठहर जाता है, आपका जो एम्ब्रियो है यूट्रस के अंदर बच्चेदानी की दीवार के अंदर जुड़ने की कोशिश कर रहा होता है, उस वक्त एम्ब्रियो के अंदर बहुत ही रैपिड सेल डिवीजन होती है, बहुत तेजी से बढ़ रहा होता है एम्ब्रियो, और दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह सेल्स बनते हैं। इसी तरह आपकी यूट्रस भी आने वाली pregnancy के लिए अपने आप को तैयार कर रही होती है और बढ़ते हुए एम्ब्रियो यूट्रस के लिए एनर्जी ज़्यादा चाहिए होती है जो ब्लड से मिलती है, जिसकी वजह से ब्लड का फ्लो आपकी बच्चेदानी की तरफ, आपके पेल्विक एरिया की तरफ बढ़ जाता है। और किडनीज भी चूंकि आपके पेल्विक एरिया में है तो जब गुर्दों की तरफ ब्लड का सप्लाई है वो बढ़ती है तो गुर्दे ज़्यादा फिल्टर करते हैं और यूरिन ज़्यादा बनता है, जिसकी वजह से आपको यूरिन बार बार आता है। अब दूसरा जो साइंटिफिक रीजन हो सकता है यूरिन बार बार आने का pregnancy के अंदर की pregnancy जैसे ही हो जाती है तो आपकी pregnancy के कुछ हार्मोन्स आपकी बॉडी के अंदर बनना शुरू हो जाते हैं, जिनमें प्रोजेस्टेरोन है, एचसीजी है, इन हार्मोन्स की वजह से आपकी जो यूट्रस है, जिसको आगे चलकर बड़े होना है, आने वाले बच्चे को जगह देनी है, वो अभी से थोड़ी थोड़ी अपनी शेप तब्दील करना शुरू कर देती है और यूट्रस के साइज और शेप में थोड़े से बदलाव की वजह से वो प्रेशर डालती है आपकी यूरिनरी ब्लैडर पर, जो आपके यूट्रस के बिल्कुल आगे पड़ा होता है, और इस प्रेशर की वजह से आपको यूरिन बार बार आता है। अब तीसरा जो साइंटिफिक रीजन हो सकता है यूरिन के बार बार आने का pregnancy के शुरुआती दिनों में, वो ये है कि जैसे ही आपकी pregnancy कंसीव होती है, आपके अंदर ब्लड का फ्लो भी बढ़ जाता है, कार्डियक आउटपुट भी बढ़ जाता है, आपका मेटाबॉलिज्म भी बढ़ जाता है। तो जब इतने सारे प्रोसेसेस आपके अंदर तेज हो जाते हैं तो इनको सपोर्ट करने के लिए आप ना जानते हुए भी पानी ज्यादा पीने लगती हैं, और जब आप पानी ज़्यादा पीती हैं तो डेफिनेटली यूरिन ज़्यादा आने लगता है। तो अगर आपको कोई और सिम्टम्स नहीं फील हो रहा है गर्भ ठहरने का, लेकिन आप इस टाइप के चेंजेस अपने यूरिन के रूटीन के अंदर देखती हैं तो सावधान हो जाए। खास तौर पर अगर आपकी माहवारी आने में अभी एक हफ्ता बाकी है, ये वाला पीरियड आपका चल रहा है तो मे बी आपकी implantation हो रही है। इन दौरान में आपको कुछ मिस्टेक को अवॉइड करना है, कुछ गलतियों से बचना है ताकि आपकी implantation फेल ना हो जाए और आप सक्सेसफुली pregnancy कंसीव कर लें। इस पर भी एक डिटेल्ड वीडियो मौजूद है कि किन गलतियों से आपको बचना है पीरियड आने से पहले का जो एक हफ्ता होता है उसके दौरान, आ, उसका लिंक भी मैं ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, ज़रूर देखिएगा। तो वीडियो अगर आप लोगों को यूजफुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।